Welcome to back my channel. आज की इस video में आपको kurti ki cutting और stitching बताऊंगी। तो मैं आपको kurti ki cutting और stitching का नया टिप शेयर करूंगी। तो यहाँ पे मैंने कपड़े लिए हैं, कपड़े मेरे टोटल कॉटन का है और इस तरह से दो मीटर है। सेंटर पे इसमें बीच में गले का डिज़ाइन दिया गया है। इस तरह से कुर्ती के लुक में ही डिज़ाइन बनाया गया है। यहाँ पे जो कुर्ती बनेगी बिल्कुल readymade kurti बनेगी। जिस तरह से readymade kurti में गला बैक पार्ट का छोटा रहता है, सेम उसी तरह से इसको बनाना है और इसको आगे के साइड फाइव इंच ही रखना है। कुर्ती के मेज़रमेंट स्क्रीन पे दे रहे हैं, इसी के अकॉर्डिंग हम cutting करेंगे। तो पहले फ्रंट पार्ट की cutting करेंगे। तो इस तरह से फ्रंट पार्ट को खोल के इस तरह से दो फोल्ड कर लिए हैं। आप देख सकती हैं मैंने पूरा सेंटर से मिलाते हुए बराबर जो डिज़ाइन है उसको मिलाते हुए रखे हैं। और इस तरह से मिला के रखने के बाद हम एक सीधी लाइन खींच लेंगे ऊपर की साइड कपड़े की सिधाई के लिए। तो इस तरह से सीधी लाइन खींचने के बाद हम अब मार्किंग करेंगे। तो मार्किंग के लिए पहले हम शोल्डर का मेजरमेंट लेते हैं। तो शोल्डर टोटल, तो शोल्डर है चौदह इंच, तो चौदह का आधा सात इंच आएगा, तो सात इंच ही लेंगे क्योंकि इसमें हमें कॉलर नहीं अटैच करना। कॉलर होता तो टोटल हम शोल्डर पंद्रह इंच लेते हैं, एक इंच एक्स्ट्रा। तो इस तरह से हमें नॉर्मल simple kurti ki cutting करनी है। और इसके बाद आर्म होल लेंगे सेवन इंच। आर्म होल को भी सेवन इंच लेंगे क्योंकि इसका जो शोल्डर है हाफ इंच डाउन करेंगे ऊपर के साइड से। इसके बाद चेस्ट की मार्किंग करेंगे। तो जितना आपका चेस्ट हो, चेस्ट से चार पार्ट में डिवाइड कर दें। उसके बाद जो पार्ट आए इसमें दो इंच लूजिंग के लिए ऐड कर लें और इस तरह से सीधी लाइन को खींच लें। तो यहाँ पे हम जो चेस्ट की मार्किंग हो उसका चौथाई पार्ट नाइन आया है, उसमें दो प्लस सिलाई मार्जिन ऐड किए तो टोटल ग्यारह इंच आया है। डेढ़ इंच की आर्म होल की गुलाई देंगे क्योंकि फ्रंट और और बैक हम एक साथ कट कर रहे हैं तो डेढ़ इंच की इसमें गुलाई देंगे। फ्रंट में वन इंच की गुलाई देते हैं। कंधा चार इंच रखेंगे और गले की लंबाई हम फाइव इंच रखेंगे और गले की जो थ्री इंच है और इस तरह से थ्री इंच पे राउंड शेप में यू शेप दे देंगे और यहाँ पे शोल्डर हाफ इंच डाउन कर लेंगे। इस तरह से डाउन करने के बाद अब हम करेंगे कमर की मार्किंग। तो कमर हम चौदह इंच पे ही रखते हैं। नॉर्मल साइज में कमर चौदह इंच पे रहता है, ज़्यादा हाइट हो तो पंद्रह इंच रख सकते हैं, बट यहाँ पे हम चौदह इंच रखेंगे। उसके बाद हिप की मार्किंग करेंगे तो हिप ट्वेंटी इंच पे रख सकते हैं। कुर्ती में अक्सर ट्वेंटी इंच पे ही हिप बनाएं और इसके बाद ही चेस्ट की लाइन को सीधा कर लेंगे, कमर वाली लाइन को भी सीधा कर लेंगे और हिप वाली लाइन को भी इस तरह से सीधा कर लेंगे। तीनों लाइन को सीधा करने के बाद यहाँ पे इसके बाद हम करेंगे कमर की मार्किंग। तो चेस्ट जब नाइन इंच आ रहा है तो कमर को वन इंच कम करना पड़ेगा। तो इस तरह से कमर की जो मार्किंग है एट इंच पे करेंगे और हिप को सेम मेज़रमेंट रखेंगे, जितना चेस्ट में लिए तो हिप में भी उतना ही रखना है नाइन इंच तक। इस तरह से तीनों लाइन को मार्क कर दिए हैं। मार्क करने के बाद अब इसको मिला लेंगे, स्केल की हेल्प से इसे मिला लेंगे। इस तरह से थोड़ी सी कमर के साइड में गहराई देते हुए मिलाएंगे। जिस तरह से मार्किंग हुई है सेम उसी तरह से मार्क करेंगे और दो दो इंच अपना मार्जिन ले लेंगे।
तो इस तरह से मार्जिन लेना बहुत ज़रूरी है क्योंकि मार्जिन ही cutting की लाइन रहती है। इसके बाद हम क्या करेंगे, अब लंबाई देख लेते हैं। तो लंबाई जितना नीचे का वर्किंग था उतना ही लेंगे। नीचे के नीचे के साइड हमारा डिज़ाइन है तो वहाँ डिज़ाइन तक ही बनाएँगे। तो टोटल लंबाई जो आ रही है इस तरह से देख सकती हैं। यहाँ से लंबाई हम लेंगे, नीचे से पूरी लंबाई आएगी ऊपर के साइड में। तो ऊपर के साइड में टोटल जो लंबाई है पैंतालीस इंच के आसपास है, कुछ इस तरह से फोर्टी फाइव इंच, पैंतालीस इंच में फाइव इंच कम है। तो इस तरह से सिलाई मार्जिन, सिलाई करने के बाद तिरालीस इंच के आसपास आ जाएँगे क्योंकि दो इंच जो है सिलाई मार्जिन में जाती है। नीचे का घेरा हम ग्यारह इंच रखेंगे, जितना मार्जिन लिए हैं उसी मार्जिन वाले लाइन से इसे मिला देते हैं। यहाँ पे हमने फ्रंट पार्ट की कुर्ती की मार्किंग कर चुके हैं। अब cutting करेंगे तो इस तरह से पहले शोल्डर कट करते हुए उसके बाद आर्म होल की cutting कर लेंगे। उसके बाद साइड की जो मार्किंग फीट सिलाई मार्जिन के लिए थे उसी को ध्यान में रखते हुए cutting करेंगे। फिटिंग की मार्किंग पे हम सिलाई लगाएँगे, दो इंच लूजिंग के लिए हम छोड़ देते हैं और इस तरह से पूरे नीचे तक हम सीधे कट कर लेंगे। तो यहाँ पे जो फ्रंट पार्ट की मार्किंग थी उसकी cutting हो चुकी है। आप देख सकते हैं यहाँ पे हम फ्रंट पार्ट में नोचेस लगाना भूल गए हैं। तो उसके बाद हम यहाँ पे सेंटर पे वो हिप वाले साइड पे और कमर वाले साइड पे नोच लगा देंगे, जिससे stitching करने में इजीली होता है। दोनों साइड कट को पकड़ के इजी से स्टिच कर देते हैं। तो यहाँ पे हम लेंगे फ्रंट पार्ट अपना। तो बाकी बचे कपड़े जो हैं उसको फ्रंट पार्ट को इस तरह से ले लेंगे और यहाँ पे इसको भी फिटिंग के अकॉर्डिंग डबल फोल्ड करके बिछा लेंगे। तो डबल फोल्ड करके बिछाने के बाद हम अपना फ्रंट पार्ट को रखेंगे। तो यहाँ पे कपड़े को बराबर रख लिए हैं और अपना फ्रंट पार्ट को भी इसी तरह से सेम रख लेंगे, क्योंकि जो चेंजेस करना है इसमें बस ऊपर की साइड ही चेंज करना है, बाकी सारा सेम मेजरमेंट रहेगा। तो हमें मेजरमेंट करने की ज़रूरत नहीं है, बस नेक के साइड आएँगे दो इंच नीचे के साइड कॉलर नहीं बनाएँगे इस तरह से हम और, और एक पट्टी लगा के इस तरह से और एक पट्टी लगा के इस फिनिशिंग की सिलाई दे देंगे। तो नीचे के साइड हम जो गले की cutting हुई है बैक पार्ट में बस दो इंच गला की cutting करेंगे और सेम जिस तरह से फ्रंट पार्ट की cutting हुई उसी मार्किंग को हम उतार लेंगे। तो इस तरह से मार्किंग को ध्यान में रखते हुए उतार लेंगे और इसके बाद ही cutting कर लेंगे। अगर हमारी video आपको अच्छी लगती है तो प्लीज़ video को एक लाइक करें, चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें। हम अपने video में कुछ नए टिप्स और ट्रिक्स ज़रूर देंगे। stitching का पूरा video देखें, video में लास्ट तक बने रहिए और प्लीज़ हाँ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए कुछ नए टिप्स और ट्रिक्स सीखने के लिए। तो इसके बाद हम करेंगे स्लीव की cutting. तो स्लीव को बाकी जो बचा कपड़ा था इस तरह से डबल किया और डबल करके फोर फोल्ड करनी है। फोर फोल्ड करने के बाद स्लीव की जो लेंथ है टोटल ग्यारह इंच रेडी है। तो इसकी लेंथ हम तेरह इंच रखेंगे क्योंकि दो इंच फोल्डिंग में ले लेंगे। और फिटिंग के जितना चेस्ट जितनी फिटिंग रहती है उतनी ही इसकी चौड़ाई लेते हैं।
इस तरह से थ्री इंच एक सीधी लाइन सेट करेंगे स्लीव की शेप देने के लिए और ऊपर के साइड से ढाई इंच रख लेंगे और नीचे के साइड से दो इंच जो फिटिंग की मार्किंग रहती है उसको ध्यान में रखते हुए इस तरह से मिला लेंगे। इस तरह से बिल्कुल इजी और आसान method से स्लीव की आप cutting कर सकते हैं, बिल्कुल परफेक्ट आएगा। और इस तरह बॉटम की साइड आएँगे तो बॉटम की साइड जो फिटिंग के मार्क है तो सिक्स इंच है तो दो इंच इसमें सिलाई मार्जिन ऐड करते हुए एट इंच पे cutting करेंगे और ये अपना फिटिंग की मार्किंग है। इसके बाद यहाँ स्लीव की cutting कर देंगे। ऊपर की साइड खोलते हुए यहाँ पे स्लीव की cutting कर लेते हैं। तो स्लीव की cutting करने के बाद इस तरह से पार्ट को ओपन कर लेंगे। ओपन करके फ्रंट आर्म होल की शेप देंगे। तो इस तरह से दोनों नीचे की साइड में सीधी साइड रखेंगे और ऊपर की साइड भी उसकी सीधी पार्ट लेकर तो दोनों का फ्रंट मिलाकर हम हाफ़ इंच की यहाँ पे फ्रंट बाजू की शेप दे देंगे। इस तरह से शेप देने के बाद अब हम करेंगे गले पट्टी की cutting. तो गले पट्टी की जो तो आप जिस तरह से गले पट्टी आपकी निकली है उसी को रख कर डायरेक्टली कट कर सकते हैं या इस तरह से थ्री इंच जितनी आप गले की विड्थ लिए हैं हो और जितनी आप लंबाई उस तरह से सेम उसको गले की शेप बना लें और दो इंच एक्स्ट्रा कपड़ा ले लें फोल्डिंग के लिए। तो इस तरह से भी कट कर सकते हैं या डायरेक्ट आप कपड़े की जो गले की सेंटर से निकले हों उसी को रखकर आप इस तरह से गला पट्टी निकाल सकते हैं। तो इस तरह से गले पट्टी की शेप निकल चुकी। अब हम बैक पार्ट की गले पट्टी देख लेते हैं। तो बैक पार्ट की जो गले पट्टी थी इस तरह से और एक पट्टी निकालेंगे। तो कपड़े को बिछा लेंगे। बिछाने के बाद इस तरह से देख लेते हैं जहाँ से हम और एक पट्टी निकाल सकें। तो और एक पट्टी निकालने के लिए इस तरह से पहले तिरछे में लेंगे और सीधे दो लाइन खींच लेंगे। इसकी जो चौड़ाई हो डेढ़ इंच है। पाइपिंग के लिए डेढ़ इंच कपड़ा ही सफिशेंट रहता है। इसमें हमारा बैक पार्ट निकल जाएगा और इस तरह से दो इंच चौड़ी हम बाजू के लिए पट्टी कट कर लेंगे, क्योंकि बाजू में हम फोल्डिंग नहीं करेंगे, क्योंकि स्लीव की तुरपाई नहीं करेंगे, इसको इस तरह से कपड़े लगा के फोल्ड करके सिलाई लगा लेंगे। तो सिलाई के लिए फ्रंट पार्ट ले लेंगे और गले की देख लेते हैं और जो गला पट्टी कट किए थे पहले साइड से इसको एक सिलाई लगा के फोल्ड कर लेंगे। इस तरह से फोल्ड करने से इजी होता है, नहीं तो फिर गला पट्टी को साइड से फोल्ड करेंगे तो अच्छा नहीं रहता। एक सिलाई लगा के गला पट्टी को सेट कर लेंगे। तो सेट करने के बाद अब हम गले पे रख के देख लेंगे, एक बार में आएँगे। वापस से इसे गले पे रख के बिल्कुल परफेक्टली चेक कर लेंगे कि कहीं एक्स्ट्रा तो नहीं निकलना है। जब एक्स्ट्रा निकलेगा तो इसको ऊपर की साइड दोनों साइड निकालें ताकि पूरा बराबर आए। और इस तरह से एक हाफ़ इंच की सिलाई मार्जिन लेते हुए पूरे गले में नेक को अटैच कर लेंगे। इस तरह से अटैच करने के बाद कट लगा देंगे। कट लगाने से स्पेस मिल जाता है, गले की जो फोल्डिंग होती है अच्छे से होती है और फिनिशिंग अच्छी आती है। तो कट लगाना बहुत ज़रूरी रहता है और कट लगा के इस तरह से फोल्ड करके अंदर की साइड एक तुरपाई के लिए कच्ची सिलाई लगा लेंगे। तुरपाई करके गले की इसे खोल देते हैं। इस तरह से आप एक तुरपाई ज़रूर की सिलाई लगा लें। सिलाई को कच्ची सिलाई भी बोलते हैं। तो इस तरह से सिलाई हो गई, अंदर की साइड भी तुरपाई की सिलाई हो गई। इसको भी सी, सीधा रखेंगे और ऊपर की साइड भी सीधा रख के हम पहले कंधे को ज्वाइंट कर लेंगे, क्योंकि सीधे में एक सिलाई लगाएँगे, वो भी पतली किनारे की सिलाई लगाएँगे और इसको सीधा करके फिर अंदर गुम सिलाई करेंगे। इससे जो कंधे की ज्वाइंट है गुम हो जाएगी। और इसके बाद हम पैपिन लगा के इसको फिनिशिंग का शेप दे देंगे। तो यहाँ पे डबल सिलाई लगा के ले लेते हैं। सिलाई लगाने के बाद मार्जिन एक्स्ट्रा निकल रहा था, क्योंकि तुरपाई वाला जो आगे का नेक बनाए हैं उसमें मार्जिन गया है, तो इसमें बैक में मार्जिन बच गया है। तो उसको क्या करेंगे, इस तरह से कट कर लेते हैं, क्योंकि कंधे को बराबर मिला के ही सिलाई करें। और इसके बाद जो पैपिन की कपड़ा कट किए थे और इसको डबल फोल्ड करते हुए यहाँ ऊपर की साइड से सिलाई लगा के नीचे की साइड फिनिशिंग की सिलाई लगा देंगे। तो एक सिलाई लगा के यहाँ ले लेते हैं। मार्जिन जो है एक्स्ट्रा कट कर लेंगे, कट करके फोल्ड कर लेते हैं ताकि जो अंदर के किनारे की साइड है गुम हो एकदम। अब इसके बाद क्या करेंगे, एक चाप सिलाई लगा लेंगे। चाप सिलाई लगाने से फिनिशिंग अच्छी आती है। तो यहाँ पे चाप सिलाई भी लगा ली है। इसके बाद अंदर साइड पलटते हुए यहाँ पे कंधे को भी गुम हो गया और फिनिशिंग भी अच्छे से आ गई और सिलाई भी। इसके बाद अच्छे से सिलाई लगा कर यहाँ कॉर्नर पे फिनिशिंग की सिलाई देते हुए पक्का कर लेंगे। कॉर्नर पे पक्का करने के बाद स्टेप मार्जिन जो धागा है उसको कट कर लेंगे। कट करने के बाद अब देख सकती हैं बैक में भी फिनिशिंग अच्छी आई है और फ्रंट पार्ट में भी बिल्कुल अच्छी सी फिनिशिंग आई है। इसे बिल्कुल readymade kurti की लुक कहते हैं। इसमें कोई हम कॉलर अटैच नहीं किए हैं, बिल्कुल रेडी जैसे कुर्ती होता है उस इसी तरह से हमने सिलाई किए हैं। इसके बाद स्लीव के आते हैं तो स्लीव में जो दो इंच चौड़ी पट्टी कट किए थे इस तरह से नीचे की साइड फोल्ड करते हुए एक सिलाई लगा लेंगे। उसके बाद फिर फोल्ड करेंगे और इसको भी एक डबल सिलाई लगा के ले लेते हैं। फिर एक बार इस किनारे की साइड में फिनिशिंग की सिलाई लगा लेते हैं। इससे जो क्या होता है, स्लीव की जो लुक होती है बहुत ही सुंदर आती है। तो इस तरह से जो फ्रंट आर्म होल की जो शेप होती है उसको ध्यान में रखते हुए फ्रंट के साइड में रखें और कट से कट मिलाते हुए इसको स्टिच करेंगे। तो पहले कट वाले पार्ट को सेंटर के शोल्डर जो है उसी पे रखते हुए यहाँ सिलाई लगाएँगे।
और कट से ही मिलाते हुए इस सिलाई लगाते हुए नीचे की साइड हम हाफ़ इंच की मार्जिन रखते हुए सिलाई कर लेंगे। जब स्लीव की cutting परफेक्ट रहती है तो मार्जिन एक्स्ट्रा नहीं निकलता है, सेम परफेक्ट साइज़ आता है। और इसको इस तरह से फिर हाफ़ हाफ़ साइड हम छोड़े थे तो दूसरी साइड सिलाई लगा के ले लेते हैं। तो यहाँ पे हम वन स्लीव की अटैच कर लेंगे और उसको डबल सिलाई लगा के ले लेते हैं ताकि पक्का हो जाए पूरा और फिनिशिंग अच्छी आए। तो डबल सिलाई भी लगा के ले चुके हैं। अब आप देख सकती हैं स्लीव को अच्छे से अटैच हो गया। अब आती है बारी साइड की फिटिंग की। तो साइड की फिटिंग के लिए इस तरह से कपड़े को उल्टा करेंगे और जो मार्जिन है उसको मेज़रमेंट कर लेते हैं। तो जो हम एक्स्ट्रा मार्जिन छोड़े रहते हैं उसको इस तरह से नाप लेंगे तो छः इंच हम स्लीव की फिटिंग देंगे और मार्जिन जो है इसको सीधा कर लेंगे। आर्म होल की साइड भी दो इंच छोड़ेंगे, उसके बाद जो मार्जिन है उसी लाइन को इस तरह से मार्क कर लेंगे। इस तरह से फिटिंग की सीधी सिलाई जिस तरह से मार्क करते हैं उस तरह से मार्क कर लें। उसके बाद अगर सिलाई लगाती हैं तो आपकी जो फिटिंग में कोई भी झोल नहीं आएगा, एक सिलाई में आपका परफेक्ट आ जाएगा। हिप के साइड भी दो इंच मार्क किए और इस तरह से मार्किंग को इस तरह से पूरा मिला लेंगे दो दो इंच पे। तो इसके बाद करेंगे अब सिलाई। तो जो मार्किंग है चौक की उसी के अकॉर्डिंग हम यहाँ पे सिलाई लगाएँगे। तो इससे आपके वन सिलाई में ही परफेक्ट आ जाएँगी और उसके बाद आप लूजिंग के लिए दो एक, एक दो सिलाई और लगा सकती हैं। तो यहाँ पे जिस तरह से कमर पे भी मार्किंग हुई थी सेम उसको करेंगे और हिप के साइड आएँगे और यहाँ पे थोड़ी सी पक्की सिलाई लगा लेंगे जिससे जॉइंट है खुले ना। और इस तरह से एक और सिलाई लगा के यहाँ पे फिनिशिंग की सिलाई दे देंगे। तो यहाँ पे सिलाई हो चुकी है साइड की फिटिंग की। अब क्या करेंगे, इसमें कट्स देंगे। कट्स देने से क्या होता है, इसमें झोल नहीं आते हैं और कमर में फिनिशिंग भी हो जाती है और साइड से जो कपड़ा भी निकलता है उसकी भी अच्छी से, इससे अच्छी फिनिशिंग आ जाती है। तो इस तरह से नोचेस लगा के कट कर देंगे। तो साइड की फिटिंग में कट हो चुके हैं। कट करने के बाद अब नीचे की साइड, अब यहाँ पे जो हिप है, हिप को ध्यान में रखते हुए इस तरह से नीचे की साइड फोल्डिंग करेंगे। तो नीचे के साइड उतना ही मार्जिन लेंगे, बस वन फोल्ड करेंगे और इसके बाद एक और फोल्ड करके सिलाई लेंगे और ऊपर के साइड जाते हुए सारा कपड़ा जो मार्जिन है उसको चाप की सिलाई में दबा देते हैं। तो इस तरह से पहले नीचे उतना ही लें जितना सफिशेंट रहता है और एक सिलाई लगाते जाएं। इसके बाद आप कमर को हिप वाले साइड पे पकड़ लेंगे इस तरह से और पकड़ के पूरा कपड़ा को जो एक्स्ट्रा निकला है उसको दबा देंगे। दबाते हुए चाप बनाएंगे। नीचे की साइड हम हाथ से रख के देख लेते हैं कि दोनों सिलाई है बराबर आए, ऊपर की साइड भी और बैक साइड पे भी। और इस तरह से दूसरे पार्ट पे आएंगे और इस तरह से मार्जिन को फोल्ड करेंगे और एक सिलाई लगा लेंगे। इससे जो आपका चाप है बिल्कुल परफेक्टली बनता है और फिनिशिंग भी अच्छी आती है। इस तरह से मार्जिन को दबाते हुए सिलाई लगाते जाएंगे।
सिलाई लगा के नीचे तक आ जाएंगे, क्योंकि नीचे के साइड हमारा डिज़ाइन बना हुआ है तो फोल्डिंग नहीं करना पड़ेगा। इसको इस तरह से ही रहने देंगे, किनारे की साइड सिलाई करेंगे। नीचे के साइड दोनों सिलाई हुई है। तो आप देख सकते हैं इस तरह से हमने चाप बना के रेडी कर लिए और फिनिशिंग भी अच्छी आई है। कमर के साइड भी चाप बन गया है और इसी तरह से हम दोनों पार्ट में भी चाप बना के रेडी कर लेंगे। तो कुर्ती की दोनों साइड हमने चाप बना के रेडी कर लिए तो फाइनल कुर्ती भी रेडी हो चुकी है। ऊपर की साइड गले तुरपाई कर देंगे और हिप वाली साइड चाप भी देख सकती हैं कितनी फिनिशिंग के साथ है। और नीचे के साइड भी सिलाई जो है फिनिशिंग आई है, क्योंकि नीचे के साइड इस तरह से डिज़ाइन रेडी था तो हमने इसमें सिलाई नहीं लगाए हैं, ऐसे ही छोड़ दिए हैं कि वैसे भी अच्छा लग रहा था। तो यहाँ पे एक बार चेस्ट की मेजरमेंट कर देते हैं आपको। तो यहाँ पे जो चेस्ट है वो टोटल है सत्रह इंच, क्योंकि दो इंच इसमें मार्जिन लिए थे तो मार्जिन को अंदर करते हुए हम टोटल सत्रह इंच चेस्ट रखे हैं। देख सकते हैं टोटल सत्रह इंच आया है और इस हिप भी सत्रह इंच रहेगा, कमर इससे दो इंच कम रहता है। अगर हमारे टिप्स और ट्रिक आपको अच्छे लगते हैं तो प्लीज़ इन्हें फॉलो करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलेंगे अगले वीडियो में कुछ नए टिप्स और डिज़ाइन के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।